देखो यार, मैं वीडियो के स्टार्टिंग में कुछ बोलता नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ। Revenge seeker की वीकली में एक चैप्टर रिलीज होते हैं, लेकिन फिर भी मैं उसका वीडियो बनाऊंगा तो सिर्फ तीन से चार मिनट की ही वीडियो बनेगी, इसलिए मैं दो चैप्टर का रिलीज होने का वेट करता हूँ ताकि अच्छी खासी वीडियो बन सके। रहा साल इसके पीछे वीडियो का लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। इस एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें बताया जाता है एकेडमी की दस दिन की हॉलीडे की छुट्टियाँ स्टार्ट हो गई है। इसे गोल्डन हॉलीडे के लिए बनाया गया है, जो कि school annual eastern loon church की तरफ से है। स्टूडेंट इसमें एक साथ इंपीरियल कैपिटल जाते हैं या अच्छा टाइम बिताने के लिए अपने अपने घर, लेकिन सभी स्टूडेंट इस हॉलीडे के अंदर मजे नहीं करते। तभी हमें दिखाया जाता है vikir, पिगी, सेंचो और टूडो को। टूडो कहता है vikir तुम्हें तो हमारा थैंकफुल होना चाहिए कि हम बिना ब्रेक के तुम्हारे साथ जा रहे हैं, क्योंकि हमें भी अपना वॉलंटियर देना है। सेंचो कहता है कि हाँ मुझे भी लगता है कि एक साथ जाना ये एक अच्छा आइडिया था। पिगी भी कहता है कि हाँ मुझे भी वॉलंटियर करना पसंद है। vikir कहता है कि हाँ तुम सभी का thanks. तो अपने आसपास देखता है और कहता है तो ये है इटाडोंजिया ऑर्फेंस, ये तो पूरी तरह से अलग है। तो ये है इंपीरियल फैमिली का लार्जेस्ट ऑर्फेंस। तभी पिगी दूसरी तरफ इशारा करते हुए कहता है यहाँ का हेडमास्टर फाउंडेशन का फाउंडर है ये, और ये एकेडमी में लेक्चर भी देता है। चंचल को पता नहीं होता, वो पूछता है क्या हेडमास्टर कौन है। पिगी एक फोटो की तरफ इशारा करते हुए कहता है कि ये कुल्टिलिन इंडोजेंडिया। पता नहीं राइटर के माइंड में ऐसे कैसे कैसे नाम आ जाते हैं जिसे साला प्रोनाउंस करना ही मुश्किल हो जाता है। पिगी उसके बारे में बताता है कि ये इंडोजेंडिया फैमिली का हेड है, जो कि खोवादी फैमिली की तरफ से फैमिली में से है। वो काफ़ी पॉपुलर है और उसका चर्च में काफ़ी इन्फ्लुएंस भी है। यहाँ तक कि रूमर्स है कि सेंटिस टॉलरेंस और इसके बीच में ठीक से नहीं बनता, क्योंकि दोनों के देखने की नज़रिया अलग अलग है। टूडो कहता है कि मुझे नहीं लगता कि मैं इनके फैमिली के फाइट के बीच में आना चाहूँगा। vikir उसे देख अपने मन में सोचता है तो ये है ऑर्फेंस का पॉपुलर हेडमास्टर। एक बार जब मैं इसे अपने आंखों से देखूंगा तो मुझे पता लग ही जाएगा। तभी वहाँ पर एक नन आती है बहुत सारे बच्चों के साथ। वो कहती है हमें अच्छा लगेगा कि वॉलेंटियर अगले दस दिन तक एक अच्छा टीचर बने बच्चों के लिए। और वो बच्चों के बारे में बताती है कि अगर वो बच्चों के साथ अच्छा बिहेव करते हैं तो बच्चे उनके काइंडनेस को कभी नहीं भूलेंगे, तो प्लीज़ आप सभी बच्चों के साथ उनके पेरेंट्स जैसा ट्रीट करना। तभी टूडो कहता है कि लेकिन यहाँ पर बियंका और सिंखिया क्यों है? बियंका टूडो पर चिल्लाते हुए कहते हैं कि तुम्हारा क्या मतलब है कि हम यहाँ पर क्यों हैं, हम भी वॉलंटियर के लिए आए हैं, अगर तुम्हें इतना प्रॉब्लम है तो तुम यहाँ से क्यों नहीं चल जाते। और वो दोनों ऐसे ही बहस करने लगते हैं। तभी सिंखिया vikir के पास जाती है और कहती है हमारा इस तरह से यहाँ पर मिलना ये जरूर कॉन्सिडेंट नहीं है, ये जरूर फेथ है vikir। और सिंखिया vikir की तरफ अपना हाथ बढ़ाती है और कहती है कि यह शर्म की बात है, हमने ज़्यादा बातचीत नहीं की, लेकिन मैं होप करती हूँ कि हम यहाँ पर अगले दस दिन अच्छे से बिताएंगे। vikir भी उसे हाथ मिलाते हुए कहता है कि जरूर क्यों नहीं। सिंखिया vikir से हाथ मिला के काफ़ी खुश हो जाती है। तभी पिगी विकी को बताता है vikir मेरे पास तुम्हारे लिए कुछ इन्फॉर्मेशन है। vikir कहता है क्या इन्फॉर्मेशन, कैसे इन्फॉर्मेशन? पिगी बताता है कि मैंने सिंखिया को उस पर्सन के पास देखा जो कि वॉलंटियर के लिए लोगों को असाइन कर रहा था। सिंखिया ने उससे रिक्वेस्ट की और उससे पता लगाया कि तुम वॉलंटियर के लिए कहाँ जाने वाले हो। देखो वो भी यहीं पर आ गई, क्या तुम इसका मतलब समझ रहे हो? vikir अपने मन में सोचता है तो वो मेरे पास खुद से आए ये बोल के कि ये एक संयोग है, लगता है कि मुझे उसे थोड़ा सावधान रहना चाहिए।
वो अपने आसपास देखने लगता है और अपने मन में कहता है तो यहाँ पर हेडमास्टर नहीं दिख रहा। अभी सभी बच्चे भागते हुए सभी अपने टीचर के पास जाने लगते हैं। देखते हैं कि टूडो दो बच्चे को खिला रहा होता है। बियंका के पास भी कुछ बच्चे आए हुए होते हैं। सेंचो भी दो बच्चे को खिला रहा होता है। सिंखिया भी दो बच्चे को खिला रही होती है। vikir को देखते हैं जो कि कुछ ज़्यादा ही सीरियस लग रहा था। वो बच्चों से उसका नाम पूछता है, लेकिन बच्चे उसको देख के डर जाते हैं और वहाँ से भागने लगते हैं। पिगी कहता है कि vikir तुम्हें थोड़ा मुस्कुराना भी चाहिए। vikir सोचता है कि मुझे नहीं पता, लेकिन पोमेलियन वो मेरी बात काफ़ी अच्छे से सुनती थी। तभी vikir एक छोटी बच्ची को नोटिस करता है जो कि उसके साइड से निकल के बाहर चली जाती है और एक जगह पर जाके खड़ी हो जाती है। vikir उसके पास जाता है और कहता है कि मुझे भी उन जगह पर घुटन फील होता है जहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं। वो बच्ची vikir को देख के हैरान हो जाती है। vikir आगे कहता है कि अगर मैं ध्यान ना दूँ तो मेरे बारे में लोग अलग सोचने लगेंगे। पर उस बच्ची को vikir के बाद घंटा कुछ समझ में नहीं आती। vikir सोचता है तो ये काम नहीं किया। जरा सोचो आनिया ने क्या कहा था। आनिया कहती है अगर तुम इसी तरह से पूछोगे तो वो जवाब नहीं देंगे। अगर तुम्हें किसी बच्चे से बात करना है तो मुस्कुरा के उससे पूछना चाहिए। अभी vikir उस छोटी बच्ची के सामने आ जाता है और उसके कॉलर में देखता है, उसका नाम पेरी होता है और मुस्कुराते हुए उसे पूछता है तो तुम्हारा नाम पेरी है? लेकिन पेरी वहाँ से भाग जाती है बिना कुछ बोले। vikir अपने मन में सोचता है क्या मेरा मुस्कुराना इतना डरावना था। तभी वहाँ डॉलरेस आती है और कहती है कि मुझे नहीं लगता कि वो इसलिए भाग गई क्योंकि वो तुमसे नफरत करती है। फिर भी उसे देखता है और कहता है कि ओ प्रेसिडेंट डॉलरस, मैंने सब कुछ देखा लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम इतने काइंड हो। vikir peri के बारे में पूछता है कि क्या उसको कुछ हुआ है। डॉलर से बताती है कि पेरी के दिल में चोट लगा था तब से उसने बोलना बंद कर दिया है। तो उतना अच्छे से नहीं पता, लेकिन पेरी का जन्म ऑर्फनेज में ही हुआ था और वो पिछले तेरह साल से काउंटलेस वॉलेंटियर से मिली है जो उससे मिल के चले जाते थे। स्टार्टिंग में तो सभी लोग पेरी के पास दोस्ती के लिए आए, लेकिन एक दिन के बाद से उन्होंने आना बंद कर दिया, बोल के कि वो बहुत बिजी है, उनके पास टाइम नहीं है। मुझे लगता है कि वो काफ़ी थक गई है दूसरों से जुड़ के, जो कि उसे बाद में छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन उसने तुम पर रिएक्ट किया, अगर ये तुम्हारे लिए ठीक है तो क्या तुम पेरी का ख्याल रख सकते हो। vikir उसकी बातें चुपचाप सुन रहा था। तभी vikir को कुछ एहसास होता है। डॉलरेस vikir को इससे पहले कुछ और बोलती, vikir उससे पहले उसके मुंह पे हाथ रख के वहां पर छुप जाता है। तभी वहां पर कुछ बंदे आते हैं। हम देखते हैं ये कुल्टी रहता है और कुल्टी के साथ दो बंदे और रहते हैं। वो बंदा कुल्टी से कहता है कि आप इतनी बिजी हो, हम एक दूसरे को काफी कम ही देख पाते हैं। कुल्टी कहता है कि रिसेंटली में बहुत से क्राइम बढ़ गए हैं और अपने क्राइम को कमिटमेंट करने के लिए यहाँ पर आते हैं। वो बंदा कहता है कि इसलिए मैं यहाँ पर छूट खरीदने आया हूँ। छूट को इंग्लिश में एग्जम्पशन कहा जाता है, लेकिन मैं इसको छूट ही बोलूंगा। कुल्टी कहता है कि इतना टाइम बाद तुम यहाँ पर छूट खरीदने आए हो। बंदा कहता है कि हाँ, मैं वन मिलियन वर्थ के छूट को खरीदना चाहता हूँ। कुल्टी कहता है उस बंदे से क्या तुमने हाल ही में किसी को जान से मारा है। हम देखते हैं कि vikir और डॉलर्स वहीं पर छुपे हुए थे। वो बंदा कहता है कि हाँ, मैंने एक बर्बर स्लेब को खरीदा था जो कि भाग गया और उसके पकड़े जाने पर उसको मैंने सिखाने टाइम वो गलती से मर गया। vikir धीरे से डॉलर्स को बोलता है कि प्लीज शांत रहो। डॉलर अपने मन में सोचते हैं कि vikir वो अचानक से ऐसा क्यों कर रहा है। तभी vikir को एक स्मेल आती है। ये कुछ जानी पहचानी स्मेल थी जो कि उसने एकेडमी के अंदर स्मेल की थी। vikir उसे देख समझ जाता है कि ये टेन इलाइट डीमन क्रॉप्स में से एक है। कुल्टी और वो बंदा इसी तरह बात करते हुए जा रहे थे। डॉलर्स अपने आप को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन vikir उसको मन ही मन बोलता है कि अरे प्लीज शांत हो जाओ थोड़ी देर के लिए। लेकिन तभी तीसरा बंदा आके उन्हें देख लेता है। vikir हैरान हो जाता है और अपने मन में सोचता है कि हम पकड़े गए। तभी vikir कुछ नोटिस करता है, उस बंदे से भी एक डीमन की स्मेल आ रही थी उसे, जो कि vikir को जानी पहचानी लग रही थी। तभी वहाँ पर कुल्टी भी आ जाता है और कहता है कि ओ माई माई सेंटेस, तुम यहाँ पर।
मुझे नहीं पता था कि तुम्हें छुप के दूसरों की बात सुनना इतना अच्छा लगता है। डॉलरस अपने आप को शांत करती है और कहते है कि सर कुल्टी, और अपने मन में सोचती है मुझे ऐसा फील हो रहा है कि हम चोरी करते हुए पकड़े गए। नहीं, मुझे फिलहाल अभी शांत होना चाहिए, ये बहुत बुरा है। तभी कुल्टी बिकिर के पास चला जाता है और कहता है कि तुम्हारी यूनिफॉर्म को देख के लग रहा है कि तुम हमारे ऑर्फनेज के वॉलंटियर में से एक हो। मैंने इसे ठीक से देखा नहीं, लेकिन तुम्हारे चश्मे के पीछे वो चेहरा करीब से देखने पर काफ़ी सुंदर लग रहा है। और अपने मन में सोचता है कि ये मेरे कलेक्शन के लिए एक हाई क्वालिटी का चेहरा होगा, मुझे ये चाहिए। लेकिन वो अपने आप को शांत करता है और अपने साथ आए हुए बंदे से कहता है कि मुझे माफ़ करने के मैंने तुम्हें वेट कराया है। फिर वो सेंतेस से कहता है कि सेंतेस मैं अभी के लिए जा रहा हूँ, हम फिर कभी बाद में मिलेंगे। फिर वो तीनों वहाँ से जाने लगते हैं। vikir बस उन्हें जाते हुए देख रहा था। डॉलर्स अपने मन में सोचती है ये कितना इंफीरियर था, अपने आंखों से छूट को खरीदते हुए देखना कि मैं उन्हें रोक भी नहीं पाई। vikir तुमने ऐसा क्यों किया? लेकिन डॉलर vikir को देख के थोड़ा हैरान हो जाती है, वो वहीं पर रुक जाती है। vikir डॉलर से कहता है कि मुझे माफ़ करना तुम्हारे साथ ऐसा करने के लिए, अगली बार से ऐसा कुछ नहीं करूंगा, ठीक है अब मैं यहाँ से चलता हूँ। डॉलर्स जो कि vikir को जाते हुए देखती है और अपने मन में सोचती है कि वो vikir वो गुस्से में लग रहा है। इसके बाद हमें बताया जाता है कि vikir ने क्वालिटी के बारे में इंफॉर्मेशन जमा की। वो ऑर्फेंस के अंदर दो घंटे रहता है। उसका नॉर्मली काम है अमीरों और मर्चेंट को छूट बेचना और लोगों ने कितना इन्वेस्ट किया है इसका रिपोर्ट खोवादी फैमिली के कार्डिनल को देना। इसके अलावा फॉरेन अफेयर में वो अपने साथ स्कॉट को भी रखता है। उनमें से तीन आदमी और एक औरत है जो कि स्कॉट गार्ड का काम करते हैं और उन चारों में से एक आदमी वो है जो कि ऑर्फेंस के धमाके में vikir को मिला था। और उन तीनों में भी वही स्मेल आ रही थी जो कि चौथे आदमी के अंदर से आ रही थी। इसका सीधा मतलब यह है कि वो चारों के चारों डीमन है जो कि हाई रैंक के ग्रेजुएटर जितना पावरफुल है, लेकिन यह vikir के लिए भी डेंजरस है। एक इलाइट ग्रुप के साथ साथ चार हाई रैंक के ग्रेजुएटर के साथ फाइट करना, अगर उसे क्वालिटी को मारना है तो सबसे पहले चारों गार्डों को निपटाना होगा। तभी हम टूडो, सेंचो और पिगी को देखते हैं जो कि वो लोग कुछ देख के हैरान थे क्योंकि vikir कपड़े धो रहा था। ये कहता है कि vikir तुम तो कुछ ज़्यादा ही मेहनत कर रहे हो। वो तीनों vikir को इतना मेहनत करते हुए देख के वो भी मोटिवेट हो जाते हैं और वो डिसाइड करते हैं vikir को फॉलो करने के लिए। फिर अपने मन में सोचता है क्या मैं कुछ ज़्यादा ही सोच रहा था, मुझे पता ही नहीं चला कि मैं कपड़े धो रहा हूँ। वैसे मेरे लिए दिन में घूमना काफ़ी मुश्किल है, इसलिए मुझे रात का इंतजार करना चाहिए। दूसरे सीन में बच्चे को देखते हैं जो कि बॉल के साथ खेल रहे होते हैं। वहाँ पर साइड में पेरी भी बैठी हुई थी जो कि उन्हें खेलते हुए देख रही थी। तभी वो अपने साइड में देखती है vikir वहाँ पर बैठा हुआ था और अपने बॉल के साथ खेल रहा था। अपने मन में सोचता है कि ब्लक्स को भी इस तरह का खेल खेलना काफ़ी पसंद है। यहाँ पता चलता है कि vikir जिस बॉल के साथ खेल रहा है वो बॉल नहीं है बल्कि एक असल में अंडा है, वो भी मैडम एट लेग की। vikir ने इसे अपने पास इसलिए रखा था क्योंकि उसने सोचा कि ये बाद में उसका काम आएगा, लेकिन बहुत टाइम बीत जाने के बाद भी इसमें कुछ नहीं हुआ, इसलिए vikir ने इसे बॉल के रूप में यूज करने के बारे में सोचा। vikir उस बॉल के साथ खेल रहा होता है और पेरी उस बॉल को देख रही होती है और पेरी उसी बॉल को देख रही होती है, इसलिए vikir peri को वो बॉल दे देता है और पेरी उस बॉल के साथ खेलने लगती है। उसको खेलते हुए देख के अपने मन में सोचता है कि मुझे पता था ये जरूर काम करेगा। vikir के पीछे सिंकिया बैठी हुई थी, वो vikir से कहती है मुझे पता था तुम बहुत काइंड हो। vikir भी हैरान हो जाता है, वो पीछे देखता है और कहता है कि सिंकिया तुम यहाँ पर। सिंकिया कहते है कि हाँ, लेकिन तुम काफी शांत दिख रहे हो। vikir उससे सीधा पूछ लेता है कि क्या तुम्हें कुछ चाहिए। सिंकिया vikir के पास जाती है और कहती है कि वेल मैं तुम्हारे और क्लोज आना चाहती हूँ और मैं तुमसे एक साल छोटी हूँ, अगर ये तुम्हारे लिए ठीक है तो क्या मैं तुमसे कैजुअल तरीके से बात कर सकती हूँ। vikir उसको तो पहले देखते हैं और कहते हैं कि ठीक है तुम्हें जैसा कहना है कहो। सिंकिया ये सुनकर काफी खुश हो जाती है और कहती है कि इसका मतलब यह है कि मैं और भी ज़्यादा कैजुअल हो सकती हूँ ब्रदर। vikir vikir कहता है कि ये कुछ ज़्यादा है ब्रदर, ये थोड़ा अनकंफर्टेबल है। क्या कहते हैं कि हाँ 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 ठीक है, मैं अगली बार सोचूंगा कि मुझे तुम्हें क्या बुलाना है। देखते हैं पेरी को जो कि बॉल के साथ खेल रही होती है, तभी वो बॉल अनबैलेंस होती है और वो पेरी से दूर जाते हुए एक नाले के अंदर गिर जाता है। vikir और सिंकिया भी उसे देख लेती है। वो लोग नाले के पास जाके देखते हैं। सिंकिया कहती है इसे वापस नहीं ला सकता, ये नाले में गिर चुका है। पेरी vikir की तरफ देखने लगती है, पर vikir कहता है कि तुम्हें बॉल के बारे में चिंता करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक बॉल ही थी। लेकिन पेरी वो बस उदास होकर उस नाले की तरफ देख रही होती है। vikir पिगी को देखता है और कहता है कि लगता है कि अब मेरे पास कोई दूसरा चॉइस नहीं है। अभी हम अगले सीन में डॉलर्स को देखते हैं जो कि परेशान लग रही होती है और वो vikir के बारे में सोचती है। उसका पहला इंप्रेशन उतना अच्छा नहीं था, वो बिना प्रिडिक्ट किए दूसरे को बहुत जल्दी जज कर लेता है। इसके अलावा उसका बिहेवियर भी खराब है जिससे उसे माइनस पॉइंट मिलता है, ताकि वो वॉलंटियर पर आया है सिर्फ पॉइंट के लिए। और vikir के बारे में और जानने के लिए वो सबसे पहले टूडो के पास जाती है। टूडो कहता है कि vikir किचन के अंदर लोगों की कमी पड़ रही थी, इसलिए vikir ने वॉलंटियर किया और वो सबसे पहले गया। संचो कहता है कि ओ vikir वो थोड़ी देर पहले खाना बांट रहा था लेकिन गर्म पानी आना बंद हो गया, इसलिए वो पाइप चेक करने गया है। तभी पिगी को देखते वो कहता है कि ओ प्रेसिडेंट आप हो, आपको vikir के बारे में जानना है, मुझे लगता है कि वो थोड़ी देर पहले ही कपड़े सुखाने गया था। बियंगा कहते हैं कि vikir वो थोड़ी देर पहले यहीं पर कपड़े डाल रहा था, लेकिन बच्चों के कहने पर वो उनके साथ खेलने चला गया। डॉलर्स अपने मन में सोचते हैं कि सभी लोग vikir को एक अच्छा पर्सन मानते हैं, नहीं शायद मेरा ही जजमेंट गलत है, एक्चुअली मैं मैं ही गलत हूँ जो कि मैं उसके बारे में बुरा सोच रही थी, मुझे उसके पास जाके उससे माफ़ी मांगनी चाहिए। तभी डॉलर्स की नज़र vikir के ऊपर जाती है। उसे vikir को देख के कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तभी vikir अपने सारे कपड़े खोल नाले के अंदर कूद जाता है। हम लोग नाले को देख के बता सकते हैं कि नाले कितनी गंदी थी। वो तीनों देख के हैरान हो जाते हैं। vikir को नाले के अंदर कूदते हुए vikir नाले के अंदर से उस बॉल को निकाल लेता है। vikir कहता है तुम्हें अब सैड होने की जरूरत नहीं है, मुझे बॉल मिल गई है। लेकिन vikir नाले के अंदर भी इतना हैंडसम लग रहा था जिसे सिंकिया के साथ साथ डॉलर्स भी देख के शर्मा जाती है और पेरी हैरानी भरे नजरों के साथ vikir को देख रही होती है। और इसी के साथ ये वीडियो यहीं खत्म।
और अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मार दो, और नहीं आई तब भी लाइक मार दो, क्योंकि फर्क नहीं पड़ता। सही बता रहा हूं, फर्क नहीं पड़ता, बस लाइक मार दो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर कुछ भी फेंक के मारो, ये माइक फेंक के मारो, ये कैमरा फेंक के मारो, मैंने उल्टा बोल दिया लेकिन मुझे फर्क नहीं पड़ता है, बस सब्सक्राइब करो, मुझे नहीं।